Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार मित्रों, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. मित्रों, reet exam 2021 हेतु ब्रह्मास्त्र प्रश्नोत्तरी लेकर आया हूं शिक्षण विधियों की। 20 प्रश्न है, लिखा है मैंने 8 सही करके बताओ। 8 यदि आप कर देते हो तो विश्वास करिएगा बहुत ही शानदार आपकी तैयारी है। मित्रों, निष्ठा, दीक्षा, यूडाइस, एसएसएफ, पोर्टफोलियो, इनसे संबंधित ये प्रश्न है जो विद्यालय से संबंधित चीज़ें होती है। तो मित्रों इसीलिए कह रहा हूँ कि 8 प्रश्न सही कर दीजिएगा तो मतलब तैयारी आपकी बहुत ही शानदार चल रही है। तो मित्रों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखेंगे साथियों। पहला क्वेश्चन आपके आता है, एक पूर्व पठन कार्य का उद्देश्य है शिक्षार्थियों से उनके पिछले ज्ञान के बारे में बात करना, पाठ के विचारों के साथ सीखने वाले के अनुभव और ज्ञान को जोड़ना, कठिन शब्दों को खोजने के लिए शिक्षार्थियों को स्वयं पढ़ने के लिए कहना और पाठ के लेखक और पढ़े जाने वाले नए शब्दों के बारे में बात करके नए पाठ की शुरुआत करना। तो मित्रों जो पूर्व पठन कार्य होता है, मतलब पठन से पहले का कार्य, उसका उद्देश्य क्या है? साथियों दिए गए विकल्पों में से सबसे बेस्ट विकल्प आपका है सेकंड वाला, कि जो पाठ के विचार है उनके साथ में जो सीखने वाले मतलब जो छात्र है उनके अनुभव और ज्ञान को जोड़ना ही पूर्व पठन कार्य का उद्देश्य होता है। साथियों विकल्प नंबर 2 सही है प्रश्न नंबर 1 में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे 2। साथियों दूसरा प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एमडीएम का दृष्टिकोण नहीं है? विद्यालयी पोषण अभियान, अतिथि भोजन, तिथि भोजन और खाना पकाने की प्रतियोगिता। तो मित्रों एमडीएम जो मिड डे मील होता है विद्यालय में, ज-, जो पोषाहार आप सभी जानते होंगे इसके बारे में, तो वो विद्यालयी पोषण अभियान भी उसका दृष्टिकोण है, खाना पकाने की प्रतियोगिता भी उसका दृष्टिकोण है, तिथि भोजन भी उसका दृष्टिकोण है। तिथि भोजन का मतलब कि, अ, भाई ये, ये तिथियां हैं जिसमें स्कूल खुलेंगे तो वहाँ पर भोजन करवाया जाएगा बच्चों को, लेकिन अतिथि भोजन ये एमडीएम के अंतर्गत नहीं आता है साथियों। विकल्प नंबर 2 सही रहेगा प्रश्न नंबर 2 में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 3 पे आते हैं मित्रों। तीसरा क्वेश्चन आपके है, समग्र शिक्षा किन वर्गों में शामिल है? पूर्व विद्यालय से 12 तक, कक्षा 1 से 12 तक, कक्षा 1 से 8 तक और कक्षा 1 से 10 तक। तो साथियों समग्र शिक्षा की बात करें तो वर्तमान में समग्र का मतलब संपूर्ण, जो पूर्व प्राथमिक विद्यालय होते हैं वहां से लेकर के कक्षा 12वीं तक की जो शिक्षा है वो समग्र शिक्षा के अंतर्गत आ जाती है साथियों। तो यहाँ पर पूर्व विद्यालय से 12 तक का जो विकल्प है पहला, वो ही आपका सही आंसर रहेगा प्रश्न संख्या 3 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 4 देखेंगे साथियों, चौथा क्वेश्चन, समग्र शिक्षा एकीकृत योजना है जिसमें सरकार की तीन पूर्ववर्ती प्रायोजित योजनाएं हैं। कौन कौन सी है वो तीन योजनाएं? सर्व शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय मध्यम शिक्षा अभियान और मिड डे मील। सर्व शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय मध्यम शिक्षा अभियान और शिक्षक शिक्षा। सर्व शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय स्वयं शिक्षा अभियान और एमडीएस और सर्व शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय स्वयं सेवक शिक्षा अभियान और शिक्षक शिक्षा। तो साथियों देखिएगा, समग्र शिक्षा एकीकृत योजना के अंतर्गत तीन कौन सी योजनाएं आती है। प्रश्न नंबर चार में सही विकल्प का चयन करना है साथियों, तो कौन सा विकल्प सही रहेगा साथियों सोच करके बताइएगा। देखिए जो समग्र शिक्षा एकीकृत योजना है इसमें सरकार की तीन योजनाएं आती है। एक तो है सर्व शिक्षा अभियान, दूसरा है राष्ट्रीय मध्यम शिक्षा अभियान और तीसरा है शिक्षक शिक्षा। मतलब विकल्प नंबर दो सही है आपका प्रश्न नंबर चार में। ये तीनों ही सरकार की पूर्ववर्ती योजनाओं में आती है समग्र शिक्षा एकीकृत योजना के अंतर्गत। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पाँच पे आते हैं साथियों। पांचवा क्वेश्चन, प्रारंभिक स्तर पर राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण एन ए एस किन कक्षाओं में बच्चों की सीखने की उपलब्धि का आकलन करने के लिए किया जाता है? दसवीं कक्षा तक, कक्षा एक से नौ तक, कक्षा तीन से नौ तक और कक्षा तीन, पाँच व आठ। तो मित्रों इस प्रश्न का कौन सा विकल्प सही रहेगा प्रश्न नंबर पाँच में? तो मित्रों जो प्रारंभिक स्तर पर राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण जिसको शॉर्ट में एन ए एस कहा जाता है, ये कक्षा तीन से लेकर के कक्षा नौ तक के जो बच्चे होते हैं उनकी सीखने की उपलब्धि का आकलन करने के लिए किया जाता है साथियों। तो विकल्प नंबर तीन सही है प्रश्न नंबर पाँच में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर छः पे आते हैं मित्रों। छठा क्वेश्चन है, वर्तमान समय में डेटा एकत्रित करने के लिए सरकार द्वारा शुरू किया गया ऑनलाइन पोर्टल है यूडाइस, दीक्षा ऐप, शाला दर्पण और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया शुल्क जमा पोर्टल। तो मित्रों वर्तमान समय की अगर हम बात करें डेटा एकत्रित करने के लिए सरकार द्वारा शुरू किया गया ऑनलाइन पोर्टल यूडाइस के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? यूडाइस के नाम से साथियों ये जाना जाता है। अर्थात प्रश्न नंबर छः में आपका प्रथम विकल्प सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सात पे आते हैं मित्रों। सातवां क्वेश्चन है, नेशनल अचीवमेंट सर्वे का उद्देश्य है सीखने के परिणामों का आकलन करने के लिए, शिक्षक के ज्ञान का आकलन करने के लिए, बच्चे के ज्ञान का आकलन करने के लिए और देश की जनसंख्या का आकलन करने के लिए। तो जो नेशनल अचीवमेंट सर्वे है साथियों एन एस, ये इसका जो उद्देश्य है वो रहेगा सीखने के परिणामों का आकलन करने के लिए यही ये सर्वे किया जाता है मित्रों। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर प्रथम सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर आठ पे चलेंगे। मैंने पहले ही बोल दिया था कि विद्यालय से संबंधित चीज़ें इस टेस्ट में रखी गई है, जो कि एग्जाम में पूछी जा सकती है, बिल्कुल पूरे पूरे चांस है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होंगे साथियों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर आठ पे आते हैं। पाठ्यचर्या चलाने के दौरान पूर्व प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम में शिक्षण शास्त्र के तीन मुख्य घटक क्या है? खेल, कहानी कहना और पढ़ना, खेल अनुभवात्मक अधिगम और पर्यावरण, खेल अनुभवात्मक सीखना और कहानी कहना, और खेल परस्पर सीखना व परिवेश। तो मित्रों, पूर्व प्राथमिक शिक्षा के कार्यक्रम की बात की जा रही है पाठ्यचर्या के अंतर्गत, तो खेल पूर्व प्राथमिक में आएगा ही आएगा, लेकिन साथियों कहानी कहना पूर्व प्राथमिक में नहीं आता है, तो फिर ये दोनों ही गलत हो जाते हैं। अनुभवात्मक अधिगम भी पूर्व प्राथमिक में नहीं आते, बल्कि परस्पर सीखना और परिवेश, ये चीज़ें ही पूर्व प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम के मुख्य घटक होते हैं साथियों। यहाँ पर आपका चौथा विकल्प सही है प्रश्न नंबर आठ में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर नौ पे आते हैं। नौवां क्वेश्चन क्या है मित्रों? नौवां क्वेश्चन है या रिक्त स्थान कक्षा के भीतर का क्षेत्र है जहां बच्चों को विकास के एक विशिष्ट आयाम से संबंधित सामग्री मिलती है। देखभाल केंद्र, संगीत केंद्र, लर्निंग केंद्र और अध्ययन केंद्र। तो कक्षा के भीतर का क्षेत्र है जहां बच्चों को विकास के एक विशिष्ट आयाम से संबंधित सामग्री मिलती है, उसको कहा जाता है लर्निंग केंद्र। लर्निंग मतलब सीखने का जो केंद्र होता है, कक्षा के भीतर का क्षेत्र, जिसको लर्निंग केंद्र ही कहा जाता है साथियों। आपका थर्ड विकल्प सही है प्रश्न नंबर नौ में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर दस पे आते हैं साथियों। दसवां क्वेश्चन क्या है देखते हैं दसवें क्वेश्चन को। छोटे बच्चों के खेलने के अवलोकन और आकलन के लिए निम्न तकनीक की आवश्यकता होती है। Portfolio, check list, rating scale और उपयुक्त सभी। तो छोटे बच्चे हैं वो खेलने के, वो खेल खेल खेलते हैं तो उनका आपको अवलोकन और आकलन दोनों ही करना है। तो पोर्टफोलियो के माध्यम से, चेक लिस्ट के माध्यम से, रेटिंग स्केल के माध्यम से, सभी प्रकार से इन चीज़ों की आवश्यकता होती है साथियों। मतलब प्रश्न नंबर दस में आपके कौन सा विकल्प सही है साथियों? चौथा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा दसवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर ग्यारह पे आते हैं। ग्यारहवा क्वेश्चन, पूर्व प्राथमिक केंद्र पर आने वाले छोटे बच्चों के लिए आयु समूह क्या होगा? तीन से चार साल, दो से तीन साल, तीन से छः साल, चार से पाँच साल। तो पूर्व प्राथमिक केंद्र पर जो बच्चे आते हैं तीन से छः साल तो होगा ही नहीं, क्योंकि छः साल में तो बालक कहाँ पर आएगा, जो कक्षा एक है प्राथमिक स्तर पर आएगा। साथियों दो से तीन साल का भी पूर्व प्राथमिक स्तर पर नहीं आता है, बल्कि ग्यारहवें क्वेश्चन में जो राइट आंसर है मित्रों वो है चार से पाँच साल का। जैसे दो क्लासें होती है पूर्व प्राथमिक पर, तो वहां पर मित्रों चार से पाँच साल का बालक पूर्व प्राथमिक केंद्र पर बच्चे आते हैं। आयु समूह इनका चार से पाँच साल ही है। चौथा विकल्प सही है ग्यारहवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर बारह। एक बात और मैं आपको बता दूँ कि किसी भी प्रश्न का कोई सा भी विकल्प गलत नहीं बताऊंगा, अभी कह रहा हूं एक भी प्रश्न का विकल्प गलत नहीं होगा, क्योंकि खुद गवर्नमेंट्स के द्वारा ये क्वेश्चन बनाए गए हैं। संज्ञानात्मक विकास के एक उप आयाम के रूप में मैथमेटिकल थिंकिंग में शामिल हैं आकार और स्थान की समझ, उछलना और कूदना, खेलना और कथा का वाचन। तो साथियों देखिए, संज्ञानात्मक विकास में उछलना कूदना दोनों नहीं, खेलना नहीं आएंगे, बल्कि एक संज्ञानात्मक विकास के अंतर्गत आकार और स्थान की समझ आ रहा है ना, तो समझ का संबंध ज्ञान से ही होता है, तो इसलिए यहाँ पर आपका प्रथम विकल्प सही है मित्रों प्रश्न नंबर बारह में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेरह देखेंगे। तेरहवा क्वेश्चन, आगे रिक्त स्थान है। मान्यता है कि भाषा शब्द, शब्दांश, तुकांत और ध्वनियों से बनी होती है। मौखिक भाषा का विकास इसकी मान्यता है ये, प्रिंट जागरूकता की मान्यता है ये, ध्वनि जागरूकता की मान्यता है, ध्वनि में छोटी की मात्रा है ना, इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों देखिए, शब्द, शब्दांश, तुकांत और ध्वनियों से बनना, तो ये ध्वनि जागरूकता की मान्यता है। किसकी मान्यता है ये? ध्वनि जागरूकता की। विकल्प नंबर तीन सही है प्रश्न नंबर तेरह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह पे आते हैं साथियों। चौदहवा क्वेश्चन है, हम पूर्व प्राथमिक केंद्र के बच्चों को सिखाने के लिए प्रोत्साहित करते हैं केवल खिलौने, टेबल और कुर्सी पर काम, विकास हेतु खेल एवं आयु आधारित उपयुक्त गतिविधियां और सामग्री और एक्टिविटी वर्कशीट। राइट आंसर बताना है चौदहवें में। लेकिन मित्रों मैं आपको एक छोटी सी जानकारी दे दूं, ये टेस्ट मैंने जो ए, हमारा ऐप है साथियों टीचर गुरुजी के नाम से, वहाँ पर मैंने परसों ही अपलोड कर दिया था। तो अगर आपने वहाँ से सोल्व कर लिया है तो फिर भी इस वीडियो को देखिए ताकि एक्सप्लेन आपके माइंड में अच्छे से हो जाए साथियों। और अगर आपने उस ऐप को डाउनलोड नहीं कर रखा है तो बिल्कुल निःशुल्क मेरी तरफ से वहाँ पर निःशुल्क प्रश्नोत्तरी प्रदान की जा रही है, जिसमें टाइम भी कम लगेगा और साथ में जैसे वीडियो में तो दस पंद्रह मिनट लगा देते हैं हम, और वहाँ पर आप अपनी सुविधा अनुसार कम टाइम में ही उसको कर सकते हो साथियों। वहाँ पर आपको रैंक भी दिख जाएगी कि जैसे पाँच सौ बच्चों ने दिया तो आपका कौन सा स्थान उसमें आया है मित्रों। तो ऐप है टीचर गुरुजी के नाम से, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में डाल दिया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। चलिए ने इस प्रश्न का जो राइट आंसर है, देखिए पूर्व प्राथमिक केंद्र के बच्चों को सिखाने के लिए केवल खिलौनों के ही माध्यम से नहीं सिखाते हैं, टेबल और कुर्सी पर काम नहीं करवाते हैं, बल्कि विकास हेतु खेल एवं आयु आधारित उपयुक्त गतिविधियां और सामग्री के द्वारा उनको सिखाने के लिए हम प्रोत्साहित कर सकते हैं साथियों। मतलब थर्ड विकल्प आपके चौदहवें क्वेश्चन में राइट है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पंद्रह, राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों में समग्र शिक्षा की कार्यान्वयन संस्था कौन सी है? राज्य कार्यान्वयन समिति, राज्य का वित्त विभाग, राज्य का खजाना, राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय। तो जो राज्य होते हैं और जो संघ राज्य होते हैं, इनके क्षेत्रों में समग्र शिक्षा का जो कार्यान्वयन कार्यान्वयन किया जाता है साथियों, वो राज्य कार्यान्वयन समिति के द्वारा किया जाता है। तो विकल्प नंबर एक सही है पंद्रहवें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सोलह आता है, छात्रों के अधिगम का समय समय पर मूल्यांकन फिर रिक्त स्थान और शिक्षण विधियों में मदद करता है। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार करने, छात्रों को ग्रेड देने, छात्रों की बुद्धि की पहचान करने और छात्रों की योग्यता के बारे में जानने। तो साथियों, छात्रों का जो अधिगम है उसका समय समय पर यदि हम मूल्यांकन करते हैं तो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार करने और शिक्षण विधियों में मदद करने में, शिक्षण विधियों में ये मदद करता है साथियों। विकल्प नंबर एक सही है आपके सोलहवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सत्रह पे आता है। सत्रह क्या है? वैकल्पिक दिवसीय विद्यालय मॉडल को कारगर बनाने में कौन सी प्रमुख चुनौती नहीं है? जागरूकता पैदा करना, स्वाध्याय, लचीलापन और अध्ययन सामग्री। वैकल्पिक दिवसीय विद्यालय मॉडल का मतलब क्या होता है कि जहां पर अलग-अलग दिन अलग-अलग छात्र आते हैं, वो होता है वैकल्पिक दिवसीय विद्यालय मॉडल। तो वहां पर बच्चों में जागरूकता पैदा करना भी चुनौती है, लचीलापन भी चुनौती है कि किस प्रकार से बच्चों को छूट दी जाए, स्वाध्याय करना भी चुनौती है, लेकिन अध्ययन सामग्री, साथियों अध्ययन सामग्री तो सभी के लिए सेम रहेगी, इसलिए ये कोई चुनौती नहीं रहेगी। यहाँ पर चौथा विकल्प सही है सत्रहवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर अट्ठारह देखेंगे साथियों। अठारहवां क्वेश्चन है, शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति रिक्त स्थान ज्ञापित है कि व्यावसायिक शिक्षा के व्यवस्थित, सुव्यवस्थित और कठोरता से लागू कार्यक्रमों की शुरुआत प्रस्तावित शैक्षिक पुनर्गठन में महत्वपूर्ण है। उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ छियासी और 2020। तो कौन सी राष्ट्रीय शिक्षा नीति ये बताती है कि शिक्षा व्यवस्थित, सुव्यवस्थित और कठोरता से लागू कार्यक्रमों की शुरुआत प्रस्तावित शैक्षिक पुनर्गठन में महत्वपूर्ण है? साथियों ये बताती है हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी। यहाँ पर आपका थर्ड विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 19 देखेंगे। परियोजना विधि किसकी विचारधारा पर आधारित है? John Dewey, Kilpatrick, Stanley Hall और इनमें से सभी। साथियों परियोजना विधि के जनक की बात करें तो जनक तो किलपेट्रिक है, किंतु अगर विचारधारा की बात करें तो ये विचारधारा जॉन ड्यूवी के द्वारा दी गई थी, प्रयोजनवादी विचारधारा। इसी पर किलपेट्रिक ने इस विधि का निर्माण किया था साथियों, अर्थात यहाँ पर आपका प्रथम विकल्प सही है। क्यों? क्योंकि विचारधारा पूछी है तो जॉन ड्यूवी आया है और यूं पूछता जनक कौन है तो फिर किलपेट्रिक आ जाता। यहाँ उन्नीसवें क्वेश्चन में प्रथम विकल्प सही है। नेक्स्ट बीसवां और अंतिम क्वेश्चन मित्रों, इकाई पद्धति का अर्थ है संपूर्ण पुस्तक को एक साथ समाप्त करना, वर्ष के अंत तक पाठ्यक्रम समाप्त करना, किसी एक निश्चित प्रकरण के सभी बिंदुओं को एक साथ पढ़ाना और इनमें से सभी। तो मित्रों जो इकाई पद्धति, इसका अर्थ क्या रहेगा? तो मित्रों संपूर्ण पुस्तक को एक साथ समाप्त करोगे वो इकाई पद्धति नहीं कहलाती है। वर्ष के अंत तक पाठ्यक्रम समाप्त करना ये भी इकाई पद्धति का अर्थ नहीं है, बल्कि इकाई पद्धति किसी एक निश्चित प्रकरण के सभी बिंदुओं को एक साथ इसमें पढ़ाया जाता है इकाई के माध्यम से। थर्ड विकल्प सही है बीसवें क्वेश्चन में। तो साथियों ये आज के बीस क्वेश्चन हो चुके हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा साथियों, कमेंट करके जाइए कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं और आपको ये टेस्ट कैसा लगा साथियों, आप ज़रूर कमेंट करके जाइए। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सभी को। मिलते हैं अगले वीडियो में।